अंबर में कुंतल जाल देख, पद के नीचे पाताल देख, मुट्ठी में तीनों काल देख, मेरा स्वरूप विकराल देख, सब जन्म मुझसे पाते हैं फिर लौट मुझ ही में जाते हैं। जय जगन्नाथ। देश विदेश से देख रहे सभी दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं हूं Mohit Kamal Shrimali, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर और आज का राशिफल यानी कि 10 नवंबर के इस विशेष एपिसोड में। साथ ही आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं देना चाहूंगा जिनका आज जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। शुरुआत करते हैं सबसे पहले आज के पंचांग से। तारीख 10 नवंबर 2024 है और दिन रविवार का है। आज के विशेष उपाय में अपने इष्ट देव का निर्णय कैसे किया जाता है, इसी पर आप चर्चा करेंगे इस एपिसोड के अंत में। बात करें पंचांग की तो संवत 2081 का कार्तिक शुक्ल पक्ष चल रहा है। नवमी तिथि रहेगी रात को नौ बजकर के एक मिनट तक, जिसके पश्चात दशमी तिथि आरंभ होगी। धनिष्ठा नक्षत्र सुबह के ग्यारह बज के एक मिनट तक रहेगा, जिसके पश्चात शतभिषा नक्षत्र आरंभ होगा और कुंभ राशि में चंद्रमा विराजमान रहने वाले हैं। राहुकाल की अगर बात कही जाए तो दोपहर के साढ़े चार बजे से लेकर छह बजे तक का समय ये राहुकाल रहेगा। और शुभ चौगड़िया मुहूर्त आज के दिन आपको दो बार प्राप्त होगा। सबसे पहले नौ बज के सत्तावन मिनट से बारह बज के सत्तावन मिनट तक दोपहर के, और उसके पश्चात दो बज के सत्ताईस मिनट से तीन बज के सत्तावन मिनट तक। उत्तर दिशा में यात्रा करना शुभ साबित होगा, तो वहीं पश्चिम दिशा, नैऋत्य दिशा या ईशान दिशा में अगर आप यात्रा कर रहे हैं तो घी खा करके या सूंघ करके आप अपनी यात्रा आरंभ कर सकते हैं। फिर बात होती है सूर्योदयकालीन कुंडली में शुभ ग्रह योगों की। तो आज के दिन आपको साथ मिलने वाला है संख्यादाम योग का, गजकेसरी योग, केंद्रुम योग, कल्पद्रुम योग, सम योग, वैशी योग, सफल अमल कीर्ति योग, शंख योग, हर्ष योग और कर्मजीव योग का। अगर आप मुंबई शहर में रहते हैं, दिल्ली में रहते हैं या लखनऊ में रहते हैं और कुंडली विश्लेषण के लिए अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं तो इन नंबर्स पे आप संपर्क करके अपने लिए अपॉइंटमेंट अवश्य ले सकते हैं। अब बिना देरी किए शुरुआत करते हैं आज के राशिफल की, और सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि से। आपके लिए राशि भाव से इलेवेंथ हाउस में चंद्रमा विराजमान है, अष्टक वर्ग में 33 डॉट्स हैं और जन्म तारा का साथ। ओवरऑल सिचुएशन देखी जाए तो ये आपके लिए इस समय में 75% पॉजिटिव है। पॉजिटिविटी के कारण ये कहा जाए लग्जरी की प्राप्ति हो जाएगी। ऐसे समय में जो पैसा दिया गया है या पैसे का इंतजार था वो यहाँ पे समाप्त होगा। खास तौर पे नई प्लानिंग जो है वो यहाँ पे एग्जीक्यूट करने का मौका मिलेगा, जिससे शानदार कमाई भी होगी, सफलता भी मिलेगी और इज्जत में भी वृद्धि होगी।
ऐसे ही समय में यंगस्टर्स खास तौर पे जो हैं, आपको ये कहूँगा कि अगर विवाह के लिए आप इंतज़ार कर रहे थे, सही प्रॉस्पेक्ट के लिए इंतज़ार कर रहे थे, चर्चाएं बहुत हो रही थी, तो इस समय में कहीं ना कहीं फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट से मिलने का मौका मिल सकता है। ये कहा जाए कि बातों बातों में एक मैच हो जाना, सही लाइफ पार्टनर का यहाँ पे चयन हो जाना, वो संभव हो सकता है। घर परिवार के अंदर खुशी के माहौल रहेगा, वहीं पे स्वास्थ्य में भी सुधार देखने को मिलेगा। और ख़ास तौर पे जो नौकरी पेशा इंसान है, आप अपने कंपटीशन से परेशान थे, अपने कलीग से परेशान थे, अब यहाँ पर उस परेशानी से निजात मिलने वाला है। कोई ना कोई तरकीब आप लगाएंगे जिसके कारण फायदा मिलेगा, उनसे आगे बढ़ने का मौका अवश्य मिलने वाला है। ऐसे समय में कोई भी यात्रा कर रहे हैं तो उसे यात्रा से मान करके चलिए, खासतौर पे कमाई के तौर पे अगर ये यात्रा है तो आपको लाभ अवश्य मिलने वाला है। अच्छी इससे कमाई भी होगी और फ्यूचर को लेकर के जो आप यहाँ पे प्लानिंग कर रहे हैं, जो फंड्स की रिक्वायरमेंट है, कोई बड़े प्लान की यहाँ पे एग्जीक्यूशन है, तो वहाँ पे भी सहारा अवश्य मिल जाएगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्राउन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। फिर बात करते हैं वृषभ राशि की और आपके लिए टेंथ हाउस में चंद्रमा है, वध तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन यहां पर आपके लिए 75% पॉजिटिव है। अब इस पॉजिटिविटी के कारण यह कहा जा सकता है कि इजी सक्सेस मिलना मुमकिन है। खास तौर पे यह कहा जाता है कि मेहनत बहुत ज़्यादा कर ली है, सामने परिणाम नहीं मिल रहा था, तो परिणाम यहां पे मिलने वाला है। जिसका इंतजार था वो यहां पर मिलने वाला है। और वहीं पे अगर समाज में कोई मिलने का योग है, ये कहा जाए आज कोई फंक्शन रखा गया है समाज के लिए या परिवार के अंदर, तो वहां पे अगर जाते हैं तो अप्रिसिएशन, रिकग्निशन अपने एफर्ट्स के लिए अवश्य मिलने वाला है। लोगों के बीच में आपकी छवि जो है वो और ज़्यादा बेहतर बनने वाली है। ऐसे समय में नौकरी में भी कोई बदलाव देखने को मिल सकता है, खासतौर पे सीनियर्स का चेंज होना जो कि आपके लिए प्रॉफिटेबल सिद्ध हो, फेवरेबल सिद्ध हो, वो यहाँ पर ज़रूर देखने को मिलेगा। यहीं पे प्रॉपर्टी से संबंधित जो कमीशन एजेंट्स हैं, ब्रोकरेज का काम करते हैं, आपके लिए भी ये समय काफ़ी ज़्यादा फेवरेबल रहेगा। कोई बड़ी डीलिंग को लेकर के यहाँ पे आगे बढ़ने का जो आप सोच रहे हैं, यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं, वहाँ पे आपको फ़ायदा ज़रूर मिलने वाला है। अच्छा कमीशन इस समय में कमाने का मौका मिलेगा। यहीं पे यंगस्टर्स हैं, ऐसे समय में कोई भी इंस्टीट्यूशन के लिए एग्जाम देने वाले थे, कोई पेपर यहाँ पे सबमिट करने वाले थे, तो चिंता मुक्त होकर के कीजिएगा, बिना किसी टेंशन के कीजिएगा, आपको यहाँ पे सफलता ज़रूर मिलने वाली है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए क्रीम कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। फिर बात करते हैं मिथुन राशि की और आपके लिए राशि भाव से चंद्रमा आ चुके हैं नाइन्थ हाउस में। प्रत्यारी तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 19 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन 15 से 17% तक सपोर्ट की है। फूंक फूंक के कदम आगे नहीं रखा तो मान करके चलिएगा कि आज का दिन ऐसी चोट दे बैठेगा जिसको लेकर के हमेशा याद रखोगे। खास तौर पे ऐसे समय में धार्मिक ज्यादा बने रहिएगा। स्पिरिचुअल जर्नी जिसे हम कहते हैं, चाहे मेडिटेशन के द्वारा हो, भक्ति के द्वारा हो, मंदिर जाकर के हो, इस जर्नी को इस समय में बनाए रखिएगा।
पर चाहे हम व्यापारी वर्ग की बात कहें या घरेलू की बात कहें, ऐसे समय में एक चीज सबसे ज्यादा देखने को मिलेगी, वैर विरोध घर परिवार में। कोई भी चीज को लेकर के इजीली अपनी बात को आगे पुटअप करके वहां से एक्सेप्टेंस मिल जाए, वो यहां पर नहीं होगा। एडी से चोटी का जोर लगाना पड़ेगा। सीधी सी बात थी, उसको समझाने के लिए पूरा दिन लगने वाला है और तब भी जाकर के उसके लिए हामी भर दी जाए, वो एक क्वेश्चन मार्क ही बना रहेगा। ऐसे समय में बहुत सोच समझ करके कदम उठाने की जरूरत आपको पड़ने वाली है। खासतौर पे यंगस्टर्स हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। रिलेशनशिप में तो हैं, पर रिलेशनशिप में इस समय में चीट हो जाना या किसी तरीके से प्रायोरिटी चेंज हो जाना, इसकी शिकायत आप यहां पे करते हुए नजर आ सकते हैं। ऐसे ही समय में गृहिणी है, आपको भी ये देखने को मिल सकता है कि कहीं ना कहीं से जो छोटे भाई बहन हैं, देवर हैं, उनसे इस समय में अपमान मिलना या फिर मान सम्मान में कमी देखना, आपकी बात को नहीं मानना, ये सिचुएशन सामने आ सकती है। वहां पे थोड़ा अपने आपा या ये कहा जाए अपने गुस्से को थोड़ा कंट्रोल में रखिएगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फोर। फिर बात करते हैं कर्क राशि की और आपके लिए एट्थ हाउस में चंद्रमा है, पर यहां पर अधिमित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में थर्टी टू डॉट्स हैं। सिक्सटी सेवन टू सेवेंटी परसेंट तक यहां पे सपोर्ट मिल जाएगा। ऐसे समय में घर से ज्यादा बाहरी लोग पसंद आने वाले हैं। वो आपकी बात सुनते हैं, आपकी बात को मानते हैं, हाँ में हाँ मिलाते हैं, हर चीज़ आपके मन मुताबिक करते हैं, पर आप ये समझ नहीं पा रहे हैं कि यही लोग वो हैं जो आपसे फायदा कमाना चाहते हैं, आपको नुकसान पहुंचा करके अपना उल्लू सीधा करना चाहते हैं, आपके खिलाफ प्लानिंग और प्लॉटिंग कर रहे हैं, पर आप इस बात को इस समय में समझ नहीं पा रहे हैं। इस बात का ध्यान रखिएगा। ऐसे समय में काफी दूसरों के भड़काने से लोगों से झगड़ा कर लेना, अपने मन की बात जो है जो छुपा करके रखने की जरूरत थी उसी को सबके सामने कह देना, ये परेशानी का कारण बन सकता है। खासतौर पे नौकरी पेशा इंसान है, इस बात का ध्यान दीजिएगा कि ऐसे समय में जो फीमेल कलीग्स हैं वो कहीं ना कहीं आपके लिए परेशानी का कारण बन सकती हैं। उनके लिए बहुत ज़्यादा एक्टिवली आप पार्टिसिपेट करते थे किसी भी चीज़ के अंदर, उनकी मदद करने के लिए हमेशा तैयार रहते थे। इस समय में मान करके चलिएगा कि उनकी मदद तो आप कर रहे हैं, पर इसको गलत नज़रिए से देख करके लोग अफवाहें उड़ाना शुरू कर सकते हैं। यहीं पे एक और चीज़ कहना चाहूँगा, खास तौर पे गृहिणी जो है, यहां पर घर परिवार के अंदर किसी भी बात पे, किसी भी मोर्चे पे अपनी टिप्पणी देना या ये कहा जाए सामने वाले को वहीं पे उसकी बात को काट करके अपनी बात को स्वीकार करवाने की कोशिश करना, यह आपके लिए बहुत भारी पड़ सकता है। ऐसे समय में थोड़ा ध्यान रख के आगे बढ़िएगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सेवन। फिर बात करते हैं सिंह राशि की और सेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, मित्र तारा का साथ, अष्टक वर्ग में थर्टी फाइव डॉट्स है। ओवरऑल सिचुएशन तो हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव है।
दोनों हाथ घी में है, सिर कढ़ाई में, ये कहा जा सकता है जो फायदा कमाना चाहते थे फाइनली वो फायदा मिलना शुरू करने वाला है। ऐसे समय में नई चीज़ों को लेकर के बात करने का मौका भी मिलेगा, नए यहाँ पे प्लान्स जो हैं उनको भी इस समय में एग्जीक्यूट करने का मौका मिलेगा। कोई ना कोई नई चीज़ की यहाँ पे तैयारी जो है वो शुरू होने वाली है। ये कहा जाए न्यूनेस जो है, नयापन जो है अपने जीवन में वो आने वाला है। यहीं पे सरकारी प्रबंधक हैं, गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं, आपको यहाँ पे शानदार फायदा मिलने वाला है। जो व्यापारी वर्ग है, नौकरी पेशा इंसान है, आपको अपने काम में तरोताजगी जो है, नयापन जो है, उससे बहुत मोटिवेशन मिलने वाला है। फायदा जो है खासतौर पे पैसों का, वो यहाँ पे सबसे ज़्यादा आपको मिलेगा। मार्केट में गुडविल बढ़ेगी, वहीं घर परिवार की सुख सुविधाओं को बढ़ाने के लिए भी कोई ना कोई मांगलिक खर्च जो है वो अवश्य होने वाला है। अब ऐसे समय में खाने पीने को लेकर परेशानी थी, हेल्थ को लेकर परेशानी थी, उससे काफ़ी हद तक आप बाहर निकल गए हैं। पर मैं यहाँ पे ये कहूँगा ये लास्ट पुश है, एक बार और कोशिश कीजिए, सही डॉक्टर से मिलकर के देखिए, रिकवरी हो चुकी है पर डायग्नोसिस क्या है और किस कारण से ये परेशानी हुई है, इसका यहाँ पे पता लगा करके उसको करेक्ट करना ये ज़रूरी होगा। इससे लॉन्ग टर्म फायदा मिल सकता है। ऐसे ही समय में शेयर मार्केट से या फिर कमोडिटी मार्केट से अगर आप फ़ायदा कमाने का प्रयास करें तो वो भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फेवरेबल ज़रूर रहेगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर नाइन। फिर बात करते हैं कन्या राशि की। आपके लिए सिक्स हाउस में चंद्रमा है, प्रत्यारी तारा का सात और अष्टक वर्ग में 25 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन देखी जाए तो ये इस समय में आपके लिए 75 टू 80 परसेंट तक पॉजिटिव है। अब ऐसे समय में ये कहें कि मन मुटाव किसी के साथ में हो गया था, किसी बात को लेकर के झगड़ा हो गया था, तो फाइनली उसको सॉर्ट करने का मौका यहाँ पर ज़रूर आने वाला है। सॉर्ट आउट कर लीजिए साथ में बैठ करके, कोई भी गिले शिकवे हैं उनको मिटा करके आगे बढ़ लेना, ये आपके लिए हितकारी ज़्यादा रहेगा। ऐसे समय में पैसों की तंगी से भी बाहर निकलेंगे, मेंटल प्रेशर जो है उससे भी बाहर निकलेंगे और कोई ना कोई इस समय में खुशखबरी अवश्य मिलने वाली है। ये समय आपको प्रोग्रेस भी देगा, आपके जीवन में काफ़ी ज़्यादा बड़े बदलाव भी लेकर के आएगा जो आपके लिए शुभ साबित हों, पर्सनल ग्रोथ के लिए सही हो, वो यहाँ पे अवश्य देखने को मिलने वाला है। और इसी समय में लक का फेवर मिलने से भाग्यवशात अगर कोई काम अटक रखा है, चाहे वो कोई भी चीज़ हो सकती है, कोई काम अटक गया था, कहीं किसी से बात करना चाहते थे वो अटक गई थी, कहीं पे किसी से फेवर लेना था और वो नहीं हो पाया, बात कह ज़रूर दी है पर वापस रिस्पॉन्स नहीं मिला, आज के दिन सिर्फ हाय हेलो करने के लिए फ़ोन कर लीजिएगा, आपका काम ज़रूर निकल जाएगा। ऐसे ही समय में यंगस्टर्स खास तौर पे जो बेरोजगार हैं, रोजगार की प्राप्ति की तरफ प्रयास करें तो यहाँ पे सफलता अवश्य मिलने वाली है। इस बात की गांठ बांध लीजिएगा, यहाँ पे प्रयास करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और इस प्रयास से आपको सफलता मिलने वाली है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर एट। फिर बात करते हैं तुला राशि की और आपके लिए राशि भाव से चंद्रमा आ चुके हैं फिफ्थ हाउस में। वध तारा का साथ अवश्य रहेगा पर अष्टक वर्ग में 32 डॉट्स 33% सपोर्ट भी दे देंगे, जिस कारण से अगर थोड़ी सी हम बुद्धि लगा करके चलें, सतर्कता बरतते हुए चलें, ये कहा जाए कूटनीति जो होती है, पॉलिटिक्स समझते हुए चलें, तो फायदे में रहेंगे। क्योंकि ऐसे समय में लोग अपना उल्लू सीधा करने के लिए सारे प्रयास कर रहे हैं, लेफ्ट राइट और सेंटर आपकी बटरिंग हो रही है, आपको जो भी हो, जैसे भी हो, जो आपको सुनना पसंद है वो आपको कहा जा रहा है ताकि आप उनके लिए कुछ ना कुछ कर दें। तो यहाँ पे संभलना होगा, क्योंकि जैसे ही काम हो गया आपको यूज एंड थ्रो कर देंगे। जैसे गार्बेज को किया जाता है कि जब तक काम का था तब तक रख लिया गया, उसके बाद में उठा के फेंक दिया गया। वही चीज़ इंसान के साथ में भी होती है और वो आपके साथ में हो सकती है। ऐसे समय में हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी रीसर्फेस कर सकती हैं। कहीं ना कहीं अपने कार्यों के अंदर विघ्न का सामना करना पड़ेगा, पर उस प्रॉब्लम से इस समय में फाइट करते हुए आगे बढ़ना जरूरी है, क्योंकि सक्सेस मिलनी जरूर है, पर गिव अप करने वाली सिचुएशन जो है वो बार-बार सामने आ सकती है। ऐसे समय में संतान के द्वारा भी किसी ना किसी बात को लेकर, किसी चर्चा को लेकर क्या ये कहा जाए, उन्होंने कोई बात स्कूल जाने से पहले, कॉलेज जाने से पहले कर दी है, उसको लेकर के एक प्रेशर आप पर अलग बना रहेगा, जिसको लेकर के हाइपोथेटिकल सिचुएशन कहते हैं हम, कि होने वाला नहीं है पर हम जरूर सोच रहे हैं उस बारे में, तो इस कारण से खुद की तबीयत खराब कर बैठेंगे। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रे कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर टू। फिर बात करते हैं वृश्चिक राशि की, और आपके लिए राशि भाव से चंद्रमा आ चुके हैं फोर्थ हाउस में, जन्म तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 23 डॉट्स है। ओवरऑल सिचुएशन देखी जाए 25% सपोर्ट की है और जितना संभल करके चला जाए उतना ही बेहतर है। अब अक्सर लोग कहते हैं कि ज्योतिषी जो है डराने का काम कर रहे हैं। अब अगर चंद्रमा नेगेटिव है, ग्रह स्थिति नेगेटिव है, तो उसमें मैं पॉजिटिव कह के आपको मोटिवेट करके गड्ढे में फेंक दूं, यह संभव नहीं। काफी लोग करते हैं, काफी लोग झूठा दिलासा भी देते हैं और नुकसान आप उठाते हैं। आपको अगर वो स्वीकार है तो आप उनका चैनल आराम से देखिएगा, पर जब सच सुनना हो तब यहां पे आना है। अब यहां पे आपको बता दूं, फोर्थ हाउस के चंद्रमा में जन्म तारा का साथ जो मिल रहा है, ये दिन खास तौर पे पीड़ादायक बनने वाला है। इमोशनली कहिए, मेंटली कहिए, फाइनेंशियली कहिए, ये समय पर परेशानी अवश्य देखने को मिलेगी। फैमिली लाइफ में खास तौर पे छोटी-छोटी बातों को लेकर के जो आप टिप्पणी कर देते हैं, कोई बात कह देते हैं, गाली गलौज कर देते हैं, ये इस समय में बहुत ज्यादा खतरनाक आपके लिए बन सकती है। लोगों का रवैया आपके खिलाफ यहां पे चेंज हो सकता है। ऐसे समय में काफी लोग जो हैं वो आपको इस समय में परेशान करना हो या फिर अपना फायदा निकालने के लिए आपका इस्तेमाल करना हो, वो करते नजर आ सकते हैं। माताजी के साथ में भी छोटी-छोटी बातों को लेकर परेशानियां यहां पे ज्यादा होंगी। यही कहा जाए टकरार की जो सिचुएशन है वो ज्यादा यहां पे देखने को मिलेगी, फिर वो चाहे लाइफ पार्टनर के द्वारा हो या फिर आपकी और माताजी के बीच में ही किसी बात को लेकर कहा सुनी हो गई है, उस चीज को लेकर के यहां पे विवाद जो है वो अवश्य उत्पन्न होता नजर आएगा। अब यहीं पे क्रीम कलर का अगर आप उपयोग करते हैं, दूधिया व्हाइट जिसे कहते हैं, दूधिया सफेद कलर जिसे कहते हैं, वो यूज करना आज के दिन आपके लिए शुभ साबित होगा। तो शुभ अंक रहेगा नंबर सिक्स। फिर बात करते हैं धनु राशि की। आपके लिए थर्ड हाउस में चंद्रमा आ चुके हैं, संपत तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में थर्टी वन डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन देखी जाए तो हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव भी कहेंगे।
और ये 100% पॉजिटिविटी के साथ में मोटिवेशन आने वाला है, सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ने वाला है। कई लोगों की आदत होती है बाल कम होने शुरू कर जाते हैं तो कॉन्फिडेंस गिर जाता है। अगर बालों के सहारे ही कॉन्फिडेंस जिंदा है तो झूठा कॉन्फिडेंस है, इस बात का ध्यान रखिएगा। ऐसे समय में कॉन्फिडेंस में वृद्धि देखने को मिलेगी। आसपास से कोई अप्रिशिएट कर दे तो उससे अपने काम के अंदर जज्बा और ज्यादा बढ़ जाएगा। ये समय रिस्क लेने के लिए भी आपके लिए शुभ साबित होगा कि रिस्क लेने पे फायदा भी बहुत शानदार मिल जाए। ऐसे ही समय में सोसाइटी में जाना, फैमिली फंक्शन में कहीं पर अटेंड करने जाना, ये आपके लिए बहुत शुभ साबित होगा कि लोगों के बीच में आपकी जो छवि है, आपकी जो इमेज है, वो सुधर जाएगी। किसी बात को लेकर रूमर फैल रखी थी तो वो रूमर यहाँ पे खत्म हो जाएगी। ऐसे ही समय में चाहे नौकरी पेशा इंसान की भी बात कहूँ तो सीनियर्स के साथ में यहाँ पे टोटल फेवरेबिलिटी आपको मिलने वाली है, उनकी दया दृष्टि आप पे बनी रहेगी। व्यापारी वर्ग के लिए भी यही चीज़ है कि इस समय में कोई ना कोई प्रबंधक है, कोई ऑफिसर है, उसकी यहाँ पे दया दृष्टि आपके लिए बनी हुई है। आप अपना काम करते चले जाइए, उनका सपोर्ट जो है वो आपको मिल रहा है और इस सपोर्ट का नाजायज़ फायदा मत उठाइएगा, तब तक सही है। अब ऐसे समय में हेल्थ वाइज भी रिकवरी होने वाली है, तो खासतौर पे यंगस्टर्स हैं तो आपको यहाँ पे कहीं ना कहीं से ये कहा जाए लव रिलेशनशिप जो है अगर उसमें आगे बढ़ना चाहते हैं तो अवश्य ही आपके लिए शुभ साबित होंगी। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्राउन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सिक्स। फिर बात करते हैं मकर राशि की और आपके लिए राशि भाव से चंद्रमा है सेकंड हाउस में। शेम तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन देखें तो इस समय में 80% तक सपोर्टिव है। सिर्फ हेल्थ वाइज और खर्चों को लेकर के दो जगहों पे आपको ध्यान रखना है, इसके अलावा परेशानी नहीं है। चाहे बिजनेस की बात कहूं, अगर खर्चों पे कंट्रोल किया हुआ है तो परेशानी नहीं होगी। अनएक्सपेक्टेड खर्चे सामने आएंगे तो उनको इस समय में सोच समझ करके आप डिसबर्स कीजिएगा। वहीं पे इस बात का भी ध्यान रखना है कि हेल्थ वाइज जो परेशानी है उसको काफी हद तक यहाँ पे हमें डीले करना है। चाहे कोई फिजिकल एक्टिविटी यहाँ पे एनरोल कर लीजिए, सुबह सुबह जाकर के टेबल टेनिस खेल लीजिए, बैडमिंटन खेल लीजिए, टेनिस खेल लीजिए, स्विमिंग करना शुरू कर दीजिए, वॉकिंग करना शुरू कर दीजिए, योग करना शुरू कर दीजिए। सबसे बेहतरीन यहाँ पे आपके लिए उपाय सिद्ध हो सकते हैं। खास तौर पे ऐसे समय में अपने जीवन में आज के दिन एक डिसिप्लिन लाने का प्रयास कीजिए। चाहे वो डिसिप्लिन इतना नॉर्मल सा हो कि सुबह उठ करके बिस्तर बना लेता हूं, ये रूल है। सुबह मैं उठूंगा, छह बजे उठूंगा, उठ करके सबसे पहले अपना बिस्तर बनाऊंगा, फिर चाय बना करके बैठूंगा शांति से और पीऊंगा। इतना छोटा सा डिसिप्लिन भी अगर बना लेते हो तो भी आज का दिन आपके लिए काफी ज्यादा बेहतर सिद्ध हो सकता है। यहीं पे इस बात का यंगस्टर्स को ध्यान देने की खास तौर पे ज्यादा जरूरत है कि लालच जो है वो हावी है। कहा जाता है लालच बुरी बला है और सही बात है कि इस समय में लालच के कारण आप कहीं ना कहीं फंस बैठेंगे। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। फिर बात करते हैं कुंभ राशि की और कुंभ राशि के लिए राशि भाव में ही चंद्रमा है, शेम तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 22 डॉट्स है। ओवरऑल सिचुएशन यहां पे देखी जाए तो आपके लिए 100% पॉजिटिव है और इस पॉजिटिविटी का फायदा अगर आज नहीं उठाया तो सबसे बड़ी मूर्खता है।
क्योंकि ये समय पे रिस्क लेने पे फायदा मिल रहा है। कोई भी नई अपॉर्चुनिटी खोजना चाहते हो तो वहां पे फायदा मिल रहा है। ऐसे समय में लग्जरी आइटम की प्राप्ति हो सकती है, प्रॉपर्टी से संबंधित सुख की प्राप्ति हो सकती है, घर परिवार की सिचुएशन टोटली फेवरेबल है। चाहे दाम्पत्य जीवन की भी बात कही जाए, जहां पे मनमुटाव था, किसी बात को लेकर खिंचाव था, तो उसको आज के दिन सॉर्ट आउट करने का मौका अवश्य मिलने वाला है। ये समय जो है ये आगे बढ़ने का है, आलस करने का नहीं है। ऐसे समय में छोटी-छोटी बातों को लेकर कंप्लेंट करने से बेहतर है उस बात पर एक्शन लीजिए, आगे बढ़ने का प्रयास कीजिए। कई चीज़ों को नेग्लेक्ट करना पड़ता है, नेग्लेक्ट करके आगे बढ़ना ज़रूरी होगा इस समय में, तभी जो आप चाहते हो वो आपको मिल सकता है। अगर ये सोचते रह गए कि अरे इसने सपोर्ट नहीं किया, उसने ये काम नहीं किया तो मेरा काम नहीं बनेगा, अरे खुद के दो पैर हैं, दो हाथ है, खुद काम करके देखो, अपने आप फायदा मिल जाएगा। यहां पर खुद पे भरोसा रखिएगा, क्योंकि जो चीज आप हासिल करना चाहते हो वो दूसरों से नहीं बल्कि सिर्फ आपसे हो सकती है। जो परफेक्शन चाहते हो, जो पॉलिश अपने काम में चाहते हो, वो इस समय में सिर्फ आप ही ला सकते हो। इस बात को ध्यान में रखते हुए आगे बढ़िएगा। ऐसे ही समय में गृहिणी है तो आपके लिए भी सबसे सुखद सिचुएशन है। घर की कमान जो है उसको संभालिए। लोग काफी बातों को लेकर के चर्चाएं करते हैं, अफवाहें फैलाते हैं, शिकायतें करते हैं, आप नहीं करती। आप अपने घर की बागडोर को इस समय में संभाल करके एक्शन लेना चालू कीजिए, आपको उससे फायदा और इज्जत दोनों मिलेंगी। शुभ रंग रहेगा आपके लिए रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 9। फिर बात करते हैं अंतिम राशि यानी कि मीन राशि की। और मीन राशि के लिए ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा है, वहीं विपत तारा का साथ है। अब अष्टक वर्ग में भी 34 डॉट्स हैं। सिचुएशन ओवरऑल देखी जाए तो 33% सपोर्ट की है, और इस समय मैं कहूंगा 33% सपोर्ट जो है वो डूबते को तिनके का सहारा है। बच जाओगे, इसका इस्तेमाल करना है। इमोशनल होकर के डिसीजन मत लीजिएगा। ऐसे समय में काफी जगहों पर इमोशनल वल्नरेबिलिटी के कारण नुकसान उठा बैठोगे, फिर वो चाहे पैसों का हो, रिश्तों का हो, क्योंकि लोग इस समय में आपका विद्रोह भी करेंगे, आपकी कही बात को काटने का प्रयास भी करेंगे। आप खुद के लिए इस समय में कॉन्फिडेंस जो बिल्डअप करना चाहते हो वो करने में असमर्थ महसूस करेंगे। पर इस बात का ध्यान दीजिएगा, जब बेहतरीन दिन थे तो बेहतरीन उपाय भी किए हैं और बेहतरीन परिणाम भी पाए हैं, तो ये दिन उससे कोई ज़्यादा अलग नहीं है। सिर्फ मेंटली अपने आप को स्ट्रांग रखने की ज़रूरत होगी, क्योंकि यहां पर लोग प्रेशराइज करने की प्रयास करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा, और अगर आप प्रेशर में गिवन कर दिए तो बस बात वहीं ख़त्म हो जाएगी। ऐसे समय में इस बात का अवश्य ध्यान दीजिएगा कि स्त्री वर्ग जो है खास तौर पे, ये मेल्स के लिए कह रहा हूं, पुरुष के लिए कह रहा हूं, अगर बहुत ज़्यादा खर्च फीमेल पार्टनर पे, कलीग पे कर देते हो तो उससे बचिएगा, क्योंकि इस समय में इज्जत पे कोई ना कोई खतरा मंडरा सकता है।
तो वहीं स्त्रियां हैं तो आपको भी ये कह दूं कि इस समय में खर्चों पर थोड़ी लगाम लगाइएगा, वरना परेशानी फाइनेंशियल ट्रबल्स को लेकर के आने ही वाली है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। अब बात करते हैं विशेष उपाय की, यानी कि अपने इष्ट देव का निर्णय कैसे किया जाए। परम ब्रह्म परमात्मा की इस सृष्टि परपंच में विभिन्न स्वभाव के प्राणियों का निवास है, इसलिए विभिन्न स्वभाव वाले प्राणियों की विभिन्न रुचियों के अनुसार भगवान भी विभिन्न रूप में प्रकट होते हैं। किसी का चित्त भगवान के भोले शंकर रूप में रमता है तो किसी का विष्णु रूप पर मुग्ध होता है, या किसी का मन श्री कृष्ण के नटवर वेश में रमता है तो किसी को मर्यादा पुरुषोत्तम राम आकर्षित करते हैं। किसी को श्री कृष्ण की आराधिका श्री राधा की करुणामयी रसिकता अपनी ओर खींचती है तो किसी को जगदम्बा का दुर्गा रूप सुहाता है। यानी कि भगवान के जिस रूप में आपकी प्रीति हो उसी रूप की आराधना करनी चाहिए है। अब यहां पर कैसे जाने कि परमात्मा का कौन सा रूप है आपका इष्ट देव? तो सनातन हिंदू धर्म में 33 कोटि यानी कि 33 करोड़ नहीं 33 प्रकार के देवता माने गए हैं, जिनमें पांच प्रमुख देवता हैं: सूर्य, गणेश, गौरी, शिव और श्री विष्णु। श्री विष्णु के लिए हम कह सकते हैं श्री कृष्ण और श्री राम की उपासना ये प्रमुख रूप से बताई जाती हैं। कोई किसी देवता को तो कोई किसी और देवता को बड़ा बतलाता है। ऐसी स्थिति में मन में यह व्याकुलता बनी रहती है कि किसको इष्ट माना जाए। हृदय में जब परमात्मा के किसी रूप की लगन लग जाए, दिल में वो छवि धस जाए, किसी के रूप माधुरी आंखों में समा जाए, किसी के लिए अत्यंत अनुराग हो जाए, मन में उन्हें पाने की तड़फड़ाहट हो जाए, तो वही हमारे आराध्य हैं, ऐसा जानना चाहिए। अब पूर्व जन्मों की साधना के अनुकूल ही हमें परिवार या कुल प्राप्त होता है। परिवार में माता-पिता या दादा-दादी के द्वारा जिस देवता की उपासना की गई है उनके प्रति भी हम भी विशेष श्रद्धावान बन जाते हैं। यानी कि माता-पिता हैं, दादा-दादी हैं, परदादा दादी हैं, उन्होंने जिस व्रत का पालन किया हो, जिस देव की उपासना की हो, आप भी उसी देवता और उसी व्रत को अपना लेना चाहते हैं। साधक को अपने इष्ट को कभी कम या अपूर्ण नहीं मानना चाहिए। अभी अभी के अंदर एक डिस्कशन शुरू हुआ है फोरम्स पे कि श्री कृष्ण बड़े हैं कि महादेव बड़े हैं। गलत है। सदैव जो इष्ट हैं, सभी देव हैं, उनको एक समान मानिए। कोई किसी से ऊपर नहीं है। आपका धर्म किसी से ऊपर नहीं है, आपकी आस्था किसी और से ऊपर नहीं है। सभी की आस्था सभी के मन को शांत रखने के लिए है, उनको आगे बढ़ाने के लिए है। सदैव सर्वेश्वर समझकर उनकी उपासना करनी चाहिए। एक पिता के दो पुत्र हैं। उन्होंने अपने पिता के दोनों पैरों की सेवा बांट रखी थी। अब एक दिन जब वे दोनों अपने अपने हिस्से के पैरों को सेवा कर रहे थे, तब संयोग से एक पैर दूसरे पैर से जा लगा।
हुआ क्या, उस पैर की सेवा करने वाले लड़के ने दूसरे के पैर पर घूंसा जमा दिया। दूसरे लड़के ने अपने पैर को मार खाते देख करके दूसरे के पैर पर घूंसा मार दिया। है तो पिता की ही दोनों पैर। अब इस तरह दोनों ही क्रोध में पिता के पैरों को पीटने लग गए। पैरों में चोट लगने पर पिता ने उनकी मूर्खता पर अफसोस करते हुए कहा, जिसे तुम दोनों सेवा समझते हो वो वास्तव में सेवा नहीं, वो तो तुम दोनों के द्वेषवश अपनी मूर्खता से पिता का अनिष्ट करना है। जो लोग अपने इष्ट की उपासना करते हैं और दूसरों के इष्ट को तुच्छ मान करके उसका तिरस्कार करते हैं, वास्तव में वो अपने ही इष्ट का तिरस्कार कर रहे हैं, क्योंकि किसी भी देवता की निंदा करने का अधिकार किसी को भी नहीं है। जहां भावना छोटी है, संकीर्ण होती है, वहां फल भी छोटा होता है, और जहां भावना महान हो वहां फल भी महान होता है। आशा करता हूं आपको मेरी ये बात समझ आए। ठेस पहुंचाने का उद्देश्य नहीं है, बस बात ये समझाने का उद्देश्य है कि आप जिनको भी पूजते हैं, जिनको भी अपना इष्ट मानते हैं, अच्छी बात है, पर दूसरे को उसके लिए यहां पे प्रेशराइज करना या किसी भी तरीके से ये कहना कि मेरे इष्ट तुम्हारे इष्ट से बड़े हैं, गलत है। हमेशा की तरह प्रार्थना आप सभी के लिए यही करता हूं कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे और सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।